अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे Aloo Gosht Ka KhormaAlookhorma, जो कि बहुत ही बेहतरीन इसकी रेसिपी है। आखिर तक इस वीडियो को ज़रूर देखिए। जो लोग रोज़ाना तरकारी भाजी खा खा कर थक गए हैं तो वो एक नई डिश ये ट्राई कर सकते हैं फॉर ए चेंज। जिसके लिए हमने यहाँ पर दो आलूओं को चॉप कर लिया है, इसको छोटे छोटे पीसेस में। एक प्याज लिया है, तीन से चार हरी मिर्च और लेमन जूस स्क्वीज़ कर लिया है। पाँच से छः टमाटर लिए हैं। आधे खोपरे को कट करके इस तरह से हम तवे पर भून लेंगे। और यहाँ पर आधा किलो गोश्त को अदरक लहसुन, नमक, हल्दी डालकर यहाँ पर हमने नमकीन कर लिया था। फिर उसके बाद जो चॉप किए हुए ऑनियन था उसको तवे पर यहाँ पर भून लेंगे हम। थोड़ा सा ऑयल डालेंगे भूनते वक्त और इन सबको ग्राइंड कर लेंगे। साथ में हमने गरम मसाला भी ऊपर से डाला है और धनिया पाउडर। ये अच्छे से फाइन पेस्ट बन गया है और यहाँ पर वन बॉल में हमने दही भी ऐड कर लिया है। तो सब में पहले कुकर में दो डोई ऑयल डालेंगे और कटी हुई प्याज को इसमें डालकर लाल अच्छे से भून लेंगे। जब इसका कलर चेंज होगा तब हम इसमें हरी मिर्चों को डालेंगे और जो गोश्त नमकीन करके रखा हुआ था उसको ऐड करेंगे और इन सबको अच्छे से भून लेंगे। उसके बाद कटे हुए टमाटर ऐड करेंगे और एक मिनट तक इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद डालेंगे सॉल्ट टू टेस्ट, हल्दी पाउडर, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। हाफ मिनट तक इसको पकाएंगे। उसके बाद जो कटे हुए आलू रखे हुए थे उसको इसमें शामिल करके अच्छे से भूनेंगे। एक मिनट तक इसको अच्छे से भून लेंगे। उसके बाद दो नींबू का यहाँ पे जूस निकाल के रखा था वो इसमें शामिल कर देंगे और उसके बाद दही को इसमें शामिल करके अच्छा सा मिक्स करेंगे। अब यहाँ पर तीन से चार सीटी में गोश्त को हम गला लेंगे और आप देख सकते हैं यहाँ गोश्त गल गया है और इसका कलर भी बहुत बेहतरीन आया है। उसके बाद जो मसाला हमने पीस कर रखा था उसको इसमें शामिल कर देंगे और दो मिनट तक इसको अच्छे से पकने के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद आधा गिलास पानी हम इसमें शामिल करेंगे और मीडियम फ्लेम पे हम इसको पकाते रहेंगे। उसके बाद और डेढ़ गिलास हमने इसमें पानी शामिल किया इसकी कंसिस्टेंसी को नॉर्मल रखने के लिए। उसके बाद धनिए के पत्ते हमने इसमें शामिल किए और एक मिनट तक औटाएंगे और हमारा सालन बनकर बिल्कुल तैयार है। लाइक एंड कमेंट करके रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताइए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। फिर मिलेंगे अगले वीडियो के साथ। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।